किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे खरीफ मौसम में दलहनी फसलों का उत्पादन।
हमारे दलहनी फ़सलों में खरीफ मौसम में मुख्य रूप से जो है अरहर है, मूंग है और उड़द। और इसके बाद थोड़ी देर से हम लोग कुल्थी की बुआई कर सकते हैं। तो ये मुख्य फ़सल हैं जिनकी बुआई हम कर सकते हैं खरीफ मौसम में। फ़र्स्ट जून से स्टार्ट कर सकते हैं। चूँकि यहाँ पे वर्षा आधारित हमारी खेती होती है, मॉइस्चर नहीं रहता है, खेत में नमी नहीं रहती है, तो इस, इसके कारण हल चलाने में भी यहाँ पर समस्या उत्पन्न होती है और जो बीज का अंकुरण है वो नहीं हो पाता है। तो आप किसान भाई देख लेते हैं कि जब हमारे मिट्टी में नमी रहती है उस वक्त हम मिट्टी को तैयार करके और फिर बीज की बुआई करते हैं। तो आप जून में अगर बारिश हो जाती है, वैसे तो हमारे यहाँ मानसून का जो है पंद्रह जून से स्टार्ट होता है, तो पंद्रह जून से आप कभी भी पंद्रह जुलाई तक आप कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, चाहे वो मूंग हो, अरहर हो या उड़द की खेती हो, आप इनको लगा सकते हैं। अरहर में जो हमारे पास शॉर्ट ड्यूरेशन वेराइटी में जिसे L R G fifty two है, मीडियम ड्यूरेशन वेराइटी है, मध्यम अवधि की ये वेराइटी है, और उसी में जो L R G forty one है वो लंबी अवधि की फसल है। तो एक तो वो लार्ज रेड ग्राम के नाम से जानते हैं एल आर जी ये, ये जो किस्म है। इसके बाद बहुत और बहुत सारी किस्म है जो पहले एक उपा जो शॉर्ट ड्यूरेशन वेराइटी में हमारा उपास है। इसके बाद हमारा बिरसा का भी जो बिरसा अरहर वन है उसको लगा सकते हैं। इसके बाद नरेंद्र अरहर वन है, ये मालवीय थर्टीन है, मालवीय फिफ्टीन है, इन सब किस्मों को आप लगा सकते हैं। इसमें जहाँ तक अरहर की खेती में हम, हम जो देखते हैं कि सबसे बड़ी समस्या है खरपतवार की। तो हमारे आप अरहर की अच्छी उपज चाहते हैं तो उस जगह खरपतवार नियंत्रण आवश्यक है। और जो उसका इंटर जो कल्चर ऑपरेशन होता है कि उसमें हम बीच में कुड़ाई करें, वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। और लगाते समय ध्यान देना होगा कि हम जो लगाते हैं किस तरह से, अगर सीधी बुआई करते हैं तो वहाँ पर खरपतवार की समस्या ज़्यादा रहती है। और उसी जगह हम अगर कतार में लगाते हैं, लाइन में लगाते हैं, कतार में लगाने के लिए दोनों तरह के आप साठ सेंटीमीटर कतार से कतार की दूरी और 20 से 25 सेंटीमीटर पौधे से पौधे की दूरी रख के आप बुआई कर सकते हैं, या फिर आप 75 सेंटीमीटर भी कतार से कतार की दूरी रख सकते हैं और 25 सेंटीमीटर पौधे से पौधे की दूरी रख सकते हैं। अगर कतार में लगाते हैं वो तो बेस्ट है, आप कतार में लगाएं, आपको उसका बेनिफिट बहुत सारा मिलेगा, खरपतवार का भी नियंत्रण होगा, उसमें आप अच्छी से निकाई कुड़ाई जो है वो कर सकते हैं और अंतर फसल भी उसके बीच में आप ले सकते हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट जो हमारा कतार में लाइन में लगाने का, लाइन सोइंग का ये पर्पस यही होता है। आप पीछे देख रहे हैं आम का बगीचा है और आम के बगीचे में यहाँ पे हल्दी लगी हुई है। सेम चीज़ हम अगर अरहर की खेती करते हैं तो अरहर के बीच में हम हल्दी की खेती कर, कर सकते हैं और बहुत ही बेनिफिटेड, बहुत ही बेनिफिशियल है। मतलब इसमें ज़्यादा आमदनी जो है एक ही खेत से दो फसलों से हम उपज प्राप्त कर सकते हैं और दोनों से काफ़ी अच्छा रिटर्न किसानों को मिल सकता है। तो मेरा सुझाव किसानों को ये हमेशा रहता है कि जो किसान अरहर की खेती कर रहे हैं वो कतार में लगाएँ और उस जगह आप उसकी दूरी बढ़ा दें कतार की, और उस जगह आप आ, ये हल्दी की खेती बहुत अच्छे तरीके कर, से कर सकते हैं। अगर वो एक ऑप्शन वो हुआ, हमारा एक आ, मक्का भी है कि आप अरहर के साथ मक्के की भी खेती कर सकते हैं। तो ये दो अच्छा ऑप्शन हो सकता है किसानों को कि वो अपने आमदनी को बढ़ा सकते हैं। और उस जगह खरपतवार नियंत्रण के लिए आप मैनुअली करें, हाथ से निकाई कुराई करते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा है। उससे कुराई होने से उसके जड़ को भी हवा, बाहरी हवा जो ऑक्सीजन वहाँ पे मिलता है तेज़ी से, जिससे पौधे का विकास काफ़ी अच्छा होता है। या फिर आप रसायन का प्रयोग लास्ट में है कि जब हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है तो रसायन का उपयोग कर सकते हैं। उसके लिए हमारे पास पेंडीमेथिलिन दवा है, तो उसका जो है पेंडीमेथिलिन का इस्तेमाल हम कर सकते हैं खरपतवार नियंत्रण के लिए। और वो इसमें पेंडीमेथिलिन जो रसायन है ये वीडिसाइड है, खरपतवार नाशी दवा है। इसका इस्तेमाल करते वक्त ये सावधानी रखें, ध्यान रखें कि इसका इस्तेमाल हमेशा जो बीज डालते हैं, बुआई करते हैं, उसके बहत्तर घंटे के अंदर करना है। मतलब बीज का अंकुरण नहीं होना चाहिए, उससे पहले इस दवा का इस्तेमाल, उस पर स्प्रे हम अपने मिट्टी पे कर दें। इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखें कि पेंडीमेथिलिन जो खरपतवार नाशी दवा है उसका इस्तेमाल बीज लगाने के बहत्तर घंटे के अंदर इसका इस्तेमाल करना है। इस चीज़ को ध्यान में अवश्य रखेंगे।